Very good evening to all of you. आज अक्टूबर का आखिरी दिन है और जैसा आप जानते हैं अक्टूबर का पूरा महीना हमने मिसकैरेज, प्रेगनेंसी लॉस और स्टिल बर्थ अवेयरनेस मंथ के तौर पे हर साल मनाया जाता है। मिसकैरेज एक ऐसी स्थिति है जो पेशेंट को न केवल बहुत ही परेशान कर देती है पर पूरी तरह से कई बार तोड़ देती है, क्योंकि कई केसेस में सारे प्रिकॉशन, सारे ट्रीटमेंट लेने के बाद भी ये स्थिति सामने आ जाती है। और जब इसका कोई सोल्यूशन नहीं दिखता है, जब डॉक्टर्स ये कह देते हैं कि कुछ प्रतिशत केसेस में मिसकैरेज तो होता ही है, तो बहुत व्यक्ति, परिवार, समाज सब निराश हो जाते हैं। आज इस विषय पे बात करने के लिए हमारे साथ है Shrimati Deepti Tiwari. Deepti is professionally an animator and she has gone through this journey of multiple miscarriages. बहुत मुश्किल होता है जब हम जीवन में एक खुशी के मुकाम में हैं तब वापस जाकर और उन यादों को फिर से ताजा करना जो कि हमारे लिए बहुत पीड़ादायक थी। पर कभी-कभी हमारा जो अनुभव है वो ऐसे किसी व्यक्ति को मदद कर सकता है जिसके जीवन में अभी बिल्कुल अंधेरा है, जिससे कोई आशा की किरण नजर ही नहीं दिखाई दे रही। तो इसलिए दीप्ति, मैं आपकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज आप आई। ये इतना पर्सनल टॉपिक है, इसके बारे में आपने चूज किया बात करना, और वो भी जीवन के इस पड़ाव में जब आपके पास अभी तीन बच्चे हैं, आप कितना व्यस्त रहती होंगी इसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते।
Thank you so much ma'am. Thank you, thank you so much ma'am. But आप भी जानते हो ये बात कि अगर मैं अपनी यहाँ पे बातें शेयर करूँ तो वाकई में कई लोगों को काफी ज्यादा हेल्प हो जाएगी, बिकॉज जब मुझको हेल्प की जरूरत थी तो मेरे पास सिर्फ आप थे एंड कुछ वीडियो क्लिप्स थी जो मैं सर्च करती थी। तो मुझे आज भी याद है कि जब मैं थर्ड टाइम पे डिलीवरी रूम जा रही थी उसके पहले ही मैंने आपसे पूछा था कि मैम व्हाट नेक्स्ट। तो आई रिमेम्बर आपने नैना मैम का नंबर मुझे अगले मॉर्निंग ही दे दिया था। तो उस टाइम पे सिर्फ आप थे मेरे सामने जिसने मेरी हेल्प की, बट ऐसे कई लोग हैं जिनको वो भी नहीं समझ में आता है कि कौन उनको गाइड कर दे।
बिल्कुल। तो अ, संक्षेप में आप अपना ये जो मिसकैरेजेस, उसके बाद कंसीव करना, उसके बाद एक सक्सेसफुल डिलीवरी, इसका अनुभव शेयर करिए और फिर किस तरह से ये सारी पड़ाव पार करते हुए आपने अपने आप को स्ट्रांग बनाए रखा, अगला कदम उठाते रहे और आज फाइनली जो हमारा सपना था सबका वो सच हो गया है।
यस यस मैम। तो एक्चुअली फर्स्ट जो मेरी प्रेगनेंसी थी काफी नॉर्मल थी, नेचुरली कंसीव किया तब मैं आपके पास आई थी। आई थिंक फिफ्थ मंथ तक मुझे कोई प्रॉब्लम कभी हुई ही नहीं, ना कभी वॉमिटिंग सेंसेशन, ना कभी कोई दर्द, कुछ भी नहीं। एंड सडन वाटर ब्रेक हुआ जिसका मुझे नॉलेज ही नहीं था कि क्या ही हुआ है। मुझे लगा कि एक नॉर्मल चीज है। एंड आई थिंक संडे था, जब एकदम से मुझे ब्लीडिंग सी स्टार्ट हुई एंड बेबी डिलीवर हो गई थी, तो वो बेबी गर्ल थी जो मेरी फर्स्ट थी। उसके बाद अपन ने सर्कलाज की बात की कि भाई what next. मैं हमेशा मैम कभी भी मैं नेगेटिव रही ही नहीं, मैं कहा ठीक है ये नहीं तो अब क्या, what next हमेशा एक क्वेश्चन था मेरे मन में कि भाई ये नहीं तो ठीक है अब क्या करना है। तो सर्कलाज भी फेल हुआ, वो काफी शॉकिंग था। एंड थर्ड टाइम जब कंसीव किया उस टाइम पे I think Covid लग गया था, तब एक ही चारा था कि भाई पूरा बेड रेस्ट लिया जाए, जितने प्रिकॉशन है सब लें हम। उसके बाद भी प्रेगनेंसी फेल होना काफी ज्यादा शॉकिंग था सभी के लिए। मेरे फादर थे पूरे टाइम मेरे साथ, उन्हीं के साथ मैं शिफ्ट हो गई थी, तो वो एक चीज काफी शॉकिंग थी। तो I remember मैंने उसी टाइम आपसे पूछा था कि मैम what next, मैंने सर्च कर रखा था सरोगेसी के बारे में और ये सब। तब फिर हम इस डिसीजन पे आए कि चलो ठीक है भाई, एंड वो भी सक्सेसफुल रहा। तो मैम एक चीज है, सबसे पहला पॉइंट पॉइंट है कि don't blame yourself. Second, आपको बेचारा बनना ही नहीं है ना, आप अपनी नजरों में बेचारा बनो ना किसी को अलाउ करो कि वो आपको बेचारा बनाए। Because एक बार आपने अपने आप को बेचारा समझ लिया, फिर आपके पास कोई चारा नहीं है सिवाय रोने के। तो I remember मैं इतनी रातें रोई हूँ अकेले रूम में बंद होकर, बट जैसी the moment I stepped out मैं स्माइल किया है मैंने। एंड ये जो पूरी जर्नी थी उसमें मैं ऑटोमेटिकली I don't know क्यों, बट दूसरों के सामने इतना ज्यादा ओवर स्ट्रॉन्ग दिखाना चाह रही थी कि भाई मुझे आप कंसोल मत करो। But the moment I am alone, I think I use to be the most unfortunate person अपनी नजरों में। तो वो एक चीज है कि आपको खुद का सपोर्ट करना ही पड़ता है। You have to be strong and you have to fight back.
इसमें आपने कहा ब्लेमिंग योरसेल्फ, और ये एज ए डॉक्टर भी मैं बहुत देखती हूँ कि जब भी मिसकैरेज की स्थिति हो जाती है, हम जानते हैं मेडिकली इसमें कुछ केसेस में हम एक्चुअली कुछ नहीं कर सकते, पर कहीं ना कहीं ये टेंडेंसी होती है, घर वालों की भी होती है, कई बार पेशेंट की भी होती है कि मैंने ये खा लिया होगा, मैंने ज्यादा चल लिया होगा, मैंने ट्रैवल कर लिया होगा, या मैंने अपना ये ध्यान नहीं रखा होगा। क्योंकि इंसान के मन की एक ये रिफ्लेक्स रहता है कि कुछ अगर खराब हुआ है तो उसका कारण हम अपने अंदर ही ढूंढते हैं।
Correct.
इससे कैसे बच सकते हैं?
मैम एक्चुअली मैंने खुद देखा था, जब फर्स्ट प्रेगनेंसी थी तो लोग एग्जाम्पल देते थे कि दादी नानी मम्मियाँ, हम लोग तो नौ महीने तक काम करते थे, इतना चिल आउट रहते थे, कभी कुछ नहीं होता था, ये आजकल के नाटक है। ठीक है भाई, जब वो चीज फेल हो गई, I was very energetic सब कुछ, तो फिर बोला कि अरे तुम प्रिकॉशन नहीं ले रही हो, उठो धीरे से, झटके से मत उठो, चलो धीरे। तो भाई मैं ही माँ बनने वाली हूँ तो ऑब्वियसली मुझे तो केयर है, तो कोई जानबूझ के तो कुछ करता नहीं है।
तो ये एक चीज है, दोनों ही पहलू हैं। अगर आप एनर्जेटिक रहोगे तो भी प्रॉब्लम है, आप नहीं रहोगे तो भी प्रॉब्लम है कि आजकल के नाटक। <laughs> तो इसीलिए बेटर है कि भाई अपने बारे में आप सोचो, कोई भी आपकी गलती नहीं होती है। तो मैम इसमें तो मैंने एक ही चीज देखी थी, आपको खुद पे कॉन्फिडेंस रखना है। आप जो कर रहे हो, आप सिर्फ अपने, I think आपका कोई एक ही रोल मॉडल होगा, उसकी सुनो, let it be your mother, your father and अपने डॉक्टर की सुनो। उसके अलावा थर्ड एडवाइस लेनी नहीं है, because advices इतनी ज्यादा आती हैं और वो इतना आपको कंफ्यूज कर देती हैं कि आप कहीं के नहीं रह जाते उस टाइम पे।
बिल्कुल। फैमिली का भी मुझे लगता है इसमें बहुत बड़ा रोल है। मैं कभी भूल नहीं सकती, हर समय आपके फादर बिल्कुल रॉक सॉलिड साथ में रहते थे। हर बार वो यही कहते थे कि मैंने दीप्ति को इसी तरह से बड़ा किया है कि वो ये छोटी मोटी तकलीफों से नहीं टूटेगी।
बिल्कुल बिल्कुल मैम। तो यस मैम, मेरे फादर का तो काफी काफी ज्यादा बड़ा रोल रहा है। आप आ, सोचिए कि इवन डिलीवरी रूम में पापा थे, उनके सामने डिलीवरी हुई है, मुझे कोई शर्म नहीं थी because मुझे पता है कि पापा के सिवा कोई उस लेवल पे सपोर्ट नहीं कर सकता। तो मैं बहुत बहुत ज्यादा क्लोज थी पापा से। एंड जैसे ही पापा अनफॉर्चुनेटली चले गए तो फिर मैंने कहा भाई अब तो प्रेग्नेंट होना ही नहीं है <laughs> because अब कोई है नहीं कि अगर कुछ गलत हो गया तो उसको सपोर्ट कैसे करना है। तो ये जर्नी सरोगेसी की जो है वो मैंने पापा से भी डिस्कस की थी, हमने सोचा था कि हम साथ में ही आगे बढ़ेंगे, बट ठीक है वो हो नहीं पाया, it's okay. But हाँ मैम, फैमिली का सपोर्ट बहुत जरूरी है, चाहे वो आपके फादर हो, मदर हो, इन लॉज हो या आपके हस्बैंड। अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों के पास वो सपोर्ट नहीं होता, आपको लोग समझ नहीं पाते, इवन आईवीएफ को लोग समझ नहीं पाते, उन्हें लगता है कि पता नहीं भाई क्या है। तो अगर ऐसा अनफॉर्चुनेट केस आपके साथ है तो भी आपको खुद का सपोर्ट करना ही चाहिए। आपको किसी के सपोर्ट की कोई जरूरत नहीं है, अगर आप अपने साथ हो तो I think आपको कुछ नहीं चाहिए। और
बिल्कुल। जब मिसकैरेज हो जाता है तो इमीडिएटली उसके बाद एक तो डर भी रहता है, गिल्ट रहता है, ब्लेम अपने आप को करने की टेंडेंसी रहती है, घर जाके मैं वापस कैसे जाऊं, क्या मैं बताऊं सबको कि क्या हो गया है।
हाँ।
और फिर कहीं ना कहीं वो जो ड्यू डेट रहती है या किसी और के बच्चों को देख के कि अरे ये प्रेगनेंसी कंटिन्यू हो जाती तो ऐसा होता, तो ये किस तरह से, ये मैं समझती हूँ as a woman, as a doctor it is not easy, but इसको पीछे रख के कैसे आप आगे बढ़े?
हम्म। मैम मैंने कभी सोचा नहीं था कि ये चीजें मेरे माइंड में आएंगी। मैं बहुत ही ज्यादा चिल आउट रहती थी। ये केसेस होने के बाद भी आई यूज टू अपना पेन लिखती थी, मैं डायरी मेंटेन करती थी, मैं उसमें मैसेजेस लिखती थी कि कभी बेबीज आएंगे तो उनको ये बताऊंगी, और पेंट करती थी। मैंने एक वॉल बना रखी है सेपरेट, उसमें बेबी का नाम लिखा हुआ है, दुलार मेरी बेटी का नाम था वो लिखा है, एंड एंजल बेबीज को पेंट किया हुआ है। तो there are so many ways कि आप अपने दर्द को निकाल सकते हो बाहर, अदर देन कि भाई आप खुद ही डिप्रेस हो जाओ। बेटर है आप उसको बाहर निकालो, पहला पॉइंट। दूसरा ये है कि जो आपने बोला कि दूसरों के जब बेबीज होते हैं, तो मेरे साथ ऐसा हुआ, फर्स्ट टाइम पे मेरा मेरी फ्रेंड साथ में प्रेग्नेंट थी, उसके बाद मेरी मामी आपके साथ आप ही की पेशेंट थी वो भी, वो प्रेग्नेंट थी तो उनके बेबीज हो गए एंड ऐसा था कि भाई साथ में मामा भांजा समथिंग लाइक that वो होगा। वो एक चीज अब उन बच्चों को ग्रो करते हुए देखना है। तो उस टाइम पे ये नहीं होता है कि हम दुखी हैं उनके लिए, बट एक वो गिल्ट मन में पता नहीं क्यों आ जाती है कि कहीं मैं कुछ गलत सोच तो नहीं रही, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं उनको देख के बुरा, मैं ऐसा चाह नहीं रही, I am a good human being, पर कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं चिढ़ रही हूँ, ऐसा तो नहीं कि मैं जल रही हूँ। तो वो आपके अंदर फीलिंग नहीं होती, पर एक डर होता है कि कहीं आप गलती से भी एक बुरे इंसान की तरफ ना चल जाए, आप नेगेटिव ना हो जाए लाइफ में। तो ये एक बड़ी अजीब चीज हुई थी मेरे साथ कि आई थिंक फर्स्ट प्रेगनेंसी के टाइम पे ही मेरा मिसकैरेज हो गया और हेल्दी प्रेगनेंसी थी उसके बाद भी ऐसा हुआ। एंड साथ में मेरे फ्रेंड्स के बेबीज हुए। अब मैं बड़ी एक्साइटेड, मैं उसी दिन गई उनके बेबीज के लिए गिफ्ट लेकर गई, मिली, सब कुछ है, but I don't know why I started crying. मुझे इतना अजीब लग रहा था खुद में, अभी भी मेरे गूज बम्स आ रहे हैं कि मैं क्यों रो रही हूँ, मुझे पता नहीं है। वो एक कंफ्यूजन था, एक हार्ट ब्रेक था। I don't know, शायद मैं ये सोचती थी कि हमारे बेबी साथ में होते, या ये टाइम मेरे ही लिए क्यों नहीं आया, ऐसा नहीं है कि उनके लिए क्यों आया बट मेरे लिए क्यों नहीं आया, वो एक चीज रहती है। तो I started crying अकेले बाथरूम में and I used to think कि भाई मैं क्यों रो रही हूँ, मुझे खुश होना चाहिए उनके लिए। तो वो एक मेरे इमोशंस गिल्ट में चेंज हो गए, गिल्ट में परिवर्तित हो गए कि भाई मुझे नहीं रोना चाहिए, दूसरे का बेबी है, मुझे खुश होना चाहिए। तो I was happy but meanwhile I don't know why I was crying and बहुत ज्यादा रो रही थी मैं। एंड ये कंटिन्यू हुआ, I think लगातार दो साल तीन साल ये चीज होती रही। एंड मैं हर प्रेगनेंसी में फ्रेंड्स के सोच रही हूँ कि यार I am happy but why the hell I am crying. एक नेबर थे, उनकी बेबी का मैंने welcome पूरा प्लान किया था, तो वो लोग दिल्ली के थे, वो यहाँ पर आए, उनकी बेबी का मैंने welcome किया, उसके वो पैरों के निशान लेना, बेबी गर्ल थी वो मेरी फेवरेट ऑलवेज, तो वो सब चीजें मैंने की। बट उस बेबी को हाथ में लेते ही मैं इतना रोई हूँ, उनके पास वो वीडियोस भी है आज की डेट में। तो बाद में मैं रियलाइज कर रही थी कि यार कहीं वो अदरवाइज ना लेने कि भाई हमारा बेबी घर आया, आप गोद में लेके रो क्यों रहे हो। बट वो एक मोमेंट होता है कि आप भी जीना चाहते थे। एंड बेबी गर्ल का तो हमारे घर बड़ा, मैं और मेरे पापा हमें तो मतलब डेस्परेटली चाहिए ही थी, अभी भी नहीं मिली। <laughs> तो वो एक चीज थी। तो ये एक चीज आपके अंदर होती है कि कई बार आप खुश रहते हो बट आप रोने लगते हो, शायद वही एक एंजाइटी होती होगी आपके अंदर। तो उस चीज से आपको फाइट भी करना है, बेटर रहेगा आप अकेले में रो लो एंड सबके सामने स्माइल करो, तभी शायद आप स्ट्रांग बन के बाहर आ सकते हो।
पूरा इस जर्नी में बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनके मिसकैरेजेस हैं, जिनसे हम मिलते हैं, और ये पूरे जर्नी में से जब वो निकल के उस तरफ आते हैं, कई बार मैंने देखा है कि अनचाहे में ही बहुत बिटर हो जाते हैं, कई बार डॉक्टर के प्रति, कभी हॉस्पिटल के प्रति, कभी फैमिली, सास ससुर के प्रति, कभी खुद के प्रति, मतलब पर यदि मेरी प्रैक्टिस में मैं कहूँ तो you are the only example कि जिसमें जैसे आप पहले थे, you have with lot of effort maintained yourself, your positivity, your happiness, your aura, तो जो आपका वाइब है वो कभी इन तकलीफों से चेंज नहीं हुआ। और जैसा कहते हैं भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं है। तो आज आज क्या है जीवन, uh, कुछ लोग जानते हैं, फॉलो करते हैं इंस्टाग्राम में तो जानते हैं।
यस, बिल्कुल बिल्कुल। मैम आ,
आप खुद बताइए कि आप कैसी है लाइफ।
मैम मेरी लाइफ तो अ, मतलब I used to be strong, मैं पापा पे गई हूँ मुझे ऐसा लगता है, तो मैं काफी स्ट्रांग थी। मेरा यह है कि मेरा जो भी दर्द है वो मेरा है, तो I can share my happiness with everybody, but अगर मेरे दुख दर्द की बात है तो वो मैं किसी से शेयर नहीं कर सकती, वो मैं अकेले रूम में ही शेयर करना पसंद करूँगी। इवन पापा के बाद भी मैंने I think Deepanshu को हक करके भी नहीं रोई, मम्मी को हक करके भी नहीं रोई, नहीं, दैट्स माई पेन. मैं अकेले पापा की फोटो के सामने रो लूँगी, बट वो मैं किसी और के साथ शेयर नहीं कर सकती, ये बात है। Because शायद हमारा दर्द कोई और उस लेवल पे नहीं समझ सकता जिस लेवल पे आप उसको फील कर रहे हो। तो अब तो ये टाइम है, अगर मैं सबको देखूँ तो मेरी मदर काफी ज्यादा परेशान थी, अ, पापा के बाद उनको था कि ऐसा हो गया ये हो गया, एंड अभी वो इतनी ज्यादा बिजी है, उन्हें नींद भी आने का टाइम नहीं है। <laughs> वो रोना तो वो भूल ही गई है, बट तीन बच्चों में वो लोग इतने ज्यादा लगे हुए हैं भाई कि उनको ना रोने का टाइम है, इवन ना सोने का या हैप्पी रहने का टाइम है, वो बस बिजी है सुसु पॉटी एंड फीडिंग टाइम पे। तो काफी ज्यादा चेंजेस है। एक बेबी पालना तो मुझे लग रहा है बहुत इजी है, ट्विंस भी ठीक है, पर ट्रिपलेट में आपके पास दो हाथ हैं, जब थर्ड रोने लगे तो कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। तो मतलब ब्यूटीफुल टाइम, बट हाँ कभी इमोशनल भी हो जाती हूँ मैं कि ये बड़े हो जाएँगे तो कैसा लगेगा। बाकी मुझे लोग ज्यादा डराते हैं कि टीनेजर होंगे तब क्या होगा, तीन तीन बेटे। <laughs> तो बट हाँ ये है कि सारे लोग बिजी हो गए हैं, किसी को ना दुखी होने का टाइम है ना रोने का टाइम है, सब लगे हुए हैं बिल्कुल। तो इट्स अ गुड, मतलब वही कहते हैं ना, अंत भला तो सब भला, तो यहाँ तो अंत काफी भला है। <laughs>
वही मैं लास्ट आपसे यही पूछना चाहूँगी, अभी कुछ ऐसे कपल्स हैं जो मिसकैरेज के थ्रू गुजर रहे हैं या मिसकैरेज के बाद प्रेग्नेंट होने के लिए सफर कर रहे हैं, उनको कोई लाइट नहीं नजर आ रही इस टनल के एंड में, तो उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैम सबसे पहला मैसेज कि अगर आपका मिसकैरेज हुआ है या आपके साथ कुछ भी इस तरीके की घटना घटी है तो पहले तो आप उनको देखो जो आपसे भी ज्यादा दुखी हैं। विजिट, मैं ऑर्फनेज गई, ब्लाइंड स्कूल गई, ओल्ड एज होम गई, मुझे वहां से काफी ज्यादा प्रेरणा मिली, because उनको देखकर लगता है कि यार हम फिर भी ठीक हैं। वहां पे इतने न्यूबॉर्न बेबीज आते हैं, तो काफी सारी चीजें ऐसी हैं कि बेटर रहेगा आप अपने से दुखी लोगों को देखिए, आपको उससे प्रेरणा मिलेगी, पहली बात। दूसरी बात, रिसर्च करिए कि आपको नेक्स्ट क्या करना है। आप अभी के वक्त में रोके उसको बिल्कुल मत गवाओ। बेटर रहेगा कि आप आगे बढ़िए, आपको अब नेक्स्ट क्या करना है, आपको कंसीव कैसे करना है, अपने डॉक्टर से आप पूछिए, उनसे कंसल्ट करिए, आपके लिए क्या बेटर है। आप नेचुरली कंसीव कर सकते हो, any medication you need, any process जिसके थ्रू आपको जाना है। एंड उसके बाद बेटर रहेगा कि आप अपने आने वाले भविष्य को देखो अभी रोने के बदले। तो मुझे लगता है आप कितनी भी बुरी स्थिति में हैं, आप उसको ठीक कर सकते हो। तो अभी डिप्रेस होके और रोते रहने से बेटर है कि आप अपने आने वाले टाइम को देखिए। एंड एक अच्छा डॉक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है मैम, आप बिलीव नहीं करेंगे, जो ये मेरा टफ टाइम था उसमें इवन मुझे रात में आपके सपने आए हैं। मैंने आपको मैसेज भी किया है कि मैम मैंने आपको सपने में देखा, तो वो एक शायद आपके माइंड में पॉजिटिव अप्रोच रहता है, एक एंजल रहते हैं डॉक्टर्स, और कुछ नहीं है, एंजल है। तो आप अगर आपके पास एक अच्छा डॉक्टर है, डेफिनेटली आप इस चीज से बाहर आएंगे। तो मैंने तो आपको बहुत परेशान भी किया है, आपको इतना ड्रीम ड्रीम किया है मैंने, पूरे टाइम आपको मैसेजेस किए कि मैम मुझे मिलना है मिलना है। तो भाई मेरे लिए तो मेरा एंजल था मेरे पास, बट बेटर है अगर लोग भी उसको जल्द से जल्द ढूंढ लें और अपनी लाइफ अच्छी कर लें।
बिल्कुल। अ, बहुत मुश्किल था ये लाइव करना मेरे लिए, क्योंकि मुझे ये डर था कि मैं बात करते करते ही रो ना दूं, क्योंकि ये जो जर्नी था ये सब हम सबका जर्नी था। और ओवर लास्ट थ्री इयर्स एक एक पल जो तकलीफ का था, जो खुशी का था, वो हमने साथ में मिलके जिया है।
बिल्कुल।
अभी भी आपने एक प्रोफाइल बनाई है Deep's Triplets, जिसको मैं शेयर करूंगी लिंक में, जिसमें हम ये बच्चों को बढ़ते हुए देखते हैं।
बिल्कुल। जी।
और रोज वाकई में जब वो फोटोज देखती हूँ तो इतनी खुशी होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं एज डॉक्टर्स कई बार हम भी डिप्रेस हो जाते हैं। कई बार पेशेंट की जब स्थिति का हमारे पास साइंस ही जहां तक नहीं है, उसका सोल्यूशन नहीं है, but your story is a hope which I will carry till the end of my life कि जब भी कभी हम निराश हो जाएंगे तो हम हमेशा ये सोचेंगे कि नहीं, तब भी हमें, हमने मेहनत की थी और हमें अच्छा रिजल्ट मिला तो अभी भी मिल सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। Thank you so much ma'am. बिल्कुल। रिजल्ट। बिल्कुल बिल्कुल ma'am.
So thank you so much for being with us, and God bless you and your wonderful family. And all of us are so thankful for you for sharing our journey, uh, your journey, our journey, I can say.
Thank you so much ma'am. Thank you. Our journey. Yes, ma'am. Sure, definitely, ma'am. It's our journey. And I must say, I love you so much. मतलब एक तरफ मेरे पापा है तो नो डाउट लाइफ में एक तरफ आप हो।
तो आई थिंक इतना प्यार मैं अदर देन फैमिली किसी से कर ही नहीं सकती जितना आपसे करती हूँ। तो अब मैं इमोशनल हो रही हूँ फॉर श्योर, तो वी कैन एंड दिस। अब मैं हो रही हूँ इमोशनल, यस, आपसे शेयर करते हुए कि आप कितने ज्यादा इम्पोर्टेंट हो हमारे लिए। बिकॉज, uh, जब आपके साथ कुछ गलत होता है तो लोग ब्लेम करते हैं सीधे डॉक्टर को कि डॉक्टर चेंज करो, ये करो। And I was very, uh, straight forward शुरू से, मैं, मैं और इवन मेरे पापा एंड इवन दीपांशु कि भाई हमें नहीं करना है चेंज हमारा doctor. And I don't understand, कभी भी कुछ गलत होता है तो हम डॉक्टर्स को क्यों ब्लेम करते हैं? जब अच्छा होता है तो हम उनको नहीं बोलेंगे, तब हम बोलेंगे भगवान ने अच्छा कर दिया। तो जब गलत होता है तो भगवान ने क्यों गलत नहीं किया भाई? तो आई थिंक भगवान और डॉक्टर सेम ही चीज है, और अगर कुछ अच्छा होता है तो डेफिनेटली वो डॉक्टर के कारण ही होता है। एंड अगर कुछ एक बार गलत हुआ है, you don't need to change your doctor. Better है आप एक के पास रहो, बिकॉज जितना आप मुझे जानते हो या मेरी फिजिकल प्रॉब्लम्स को जानते हो उतना कोई सेकंड डॉक्टर नहीं जान पाएगा कभी।
बिल्कुल। So thank you so much for this live session, और इसकी हम रिकॉर्डिंग भी रखेंगे प्रोफाइल में, so that anybody who wants to visit, who is going through this problem, can get inspiration from this story. And we will keep doing these live sessions with patients who have lived their experiences. As a doctor, हम टेबल के इस तरफ रहते हैं, हमारे जो एक्सपीरियंसेस है वो एक तरफा होंगे, पर जिस पेशेंट ने जिया है ये सब, उसकी जो कहानी है वो ही इंस्पायर कर सकती है, वो ही कई बार आपको रास्ता दिखा सकती है।
Correct,
So thank you so much and see you again very soon.
correct. Thank you ma'am, thank you so much ma'am.